Railway group d की आंसर की ऑफिशियली आ चुकी है और मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर की चेक कर लिया होगा। अब फ्रेंड्स, जो आपके कट छट के अभी नंबर बन रहे हैं या फिर रॉ मार्क्स बन रहे हैं, उस पर आपकी कट ऑफ तैयार नहीं होगी, ये बात सभी को पता होगा। मैंने पिछली कई वीडियो में आपको ये इन्फॉर्मेशन देता रहा हूं। अब फ्रेंड्स, जो आपकी कट ऑफ तैयार होती है वो होगी आपकी नॉर्मलाइज्ड मार्क्स पे और उसके लिए रेलवे भर्ती बोर्ड नॉर्मलाइजेशन करने वाली है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ये नॉर्मलाइजेशन आखिर किस तरह से करेगी रेलवे भर्ती बोर्ड और पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा दोस्तों कि कैसे आपको 10 नंबर बढ़ा दिए जाते हैं, कैसे 20 नंबर बढ़ा दिए जाते हैं, कैसे 4 नंबर बढ़ते हैं, कैसे 5 नंबर बढ़ते हैं। तो सारा कुछ ही आपको बताने वाला हूं और किसके कितने कितने मार्क्स बढ़ेंगे ये भी आपको ये पूरा प्रोसेस जानने के बाद मालूम चल जाएगा। और दूसरा बात दोस्तों कि बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं और कितने लोग जो है बताए भी हैं ऐसे कि निगेटिव आप लोग ज्यादा कीजिएगा तो यहाँ पे आपका नुकसान हो जाएगा, नॉर्मलाइजेशन में कम आपके मार्क्स बढ़ेंगे। तो ये भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा कि क्या निगेटिव मार्किंग ज्यादा करने पे मेरा नॉर्मलाइजेशन में कुछ फर्क पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों जो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं ये पूरा ऑफिशियल है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से ही आपको नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस मैं समझाने वाला हूं। तो शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को जरूर देखिए और जो लोग इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिएगा क्योंकि रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट आपको देते रहते हैं इस चैनल पे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने रेलवे भर्ती बोर्ड का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर रखा है। अब जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों ये है आपकी आरआरबी जेई भर्ती की। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी जेई भर्ती की नोटिफिकेशन है और इसी में पूरा प्रोसेस आपको बताया गया है कि रेलवे द्वारा एक्चुअली किस तरह से नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस अपनाया जाता है। आपको रेलवे ग्रुप डी के नोटिफिकेशन में सिर्फ बोला गया है कि नॉर्मलाइजेशन होगी, लेकिन ये नहीं बताया गया था कि प्रोसेस कौन सा यूज करेगी। आपको एएलपीओ टेक्नीशियन में भी बोला गया था कि नॉर्मलाइजेशन होगी, लेकिन प्रोसेस और फॉर्मूला आपको नहीं दिया गया था, जो कि आरआरबी जेई की नोटिफिकेशन जो जल्द में आई है अभी अभी, उसमें आपको दे दिया गया है फॉर्मूला कि आखिर रेलवे कौन सा प्रोसेस या कौन सा फॉर्मूला यूज करती है जो है नॉर्मलाइजेशन करने के लिए। तो इस वीडियो में पूरा आपको प्रोसेस बताने वाला हूं। और सुबह में ही मैंने वीडियो एक बनाया था कट ऑफ के ऊपर, उसमें भी आपको इसके बारे में बता दिया था कि इस पे मैं वीडियो लेके आऊंगा, बताऊंगा पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप कि किस तरह से नॉर्मलाइजेशन आपकी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों बताया गया है, जैसे देखिए ये जो फॉर्मूला आप लोग देख रहे हैं यही फॉर्मूला के अकॉर्डिंग आपका नॉर्मलाइजेशन होती है रेलवे भर्ती बोर्ड के किसी भी एग्जाम में। तो ये देखिए सारे टर्म को आपको समझना होगा और सभी का यहाँ पे शॉर्टकट में भी आपको बता दूंगा, तो चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। जैसे देखिए एम आई जे, तो ये आपका हो गया दोस्तों नॉर्मलाइज्ड मार्क्स सिंपल में, एम जी टी और माइनस एम जी क्यू और divided by M T I minus M I Q, और यहाँ पे ब्रैकेट दिया गया है M I J minus M I Q और ब्रैकेट क्लोज, इसके बाद प्लस का साइन है और एम एम जी क्यू। तो ये आपका फॉर्मूला है। अब सभी का यहाँ पे टर्म क्या क्या है यहाँ पे डिस्कस किया गया है सभी का टर्म। तो पहला जो टर्म है आपका दोस्तों वो है आपका एम आई जे। तो एम आई जे क्या है, तो यहाँ पे देख सकते हो एम आई जे यहाँ पे लिखा है। तो इसका मतलब है कि is the actual marks obtained by the jth candidate in ith session. यानी कि दोस्तों ये आपका एक्चुअल मार्क्स है, बोले तो आपका रॉ मार्क्स है, जैसे जिनके 60 बन रहे हैं अभी कट छंट के, जिनके बासठ बन रहे हैं, जिनके पैंसठ बन रहे हैं, तो ये आपका हो गया एम आई जे आपके रॉ मार्क्स। उसके बाद सेकंड आपका है एम जी टी, और यहाँ पे बार ऊपर लगा हुआ है, तो कौन सा है एम जी टी, ये फर्स्ट वाला। तो ये क्या है दोस्तों, तो ये है M G T is the average marks of the top 0.1% of the candidates considering all session. तो ये जो आपका है दोस्तों फर्स्ट वाला जो है ये आपका है कि Railway group d में जितने कैंडिडेट यानी कि 1.1 करोड़ कैंडिडेट ने यहाँ पे एग्जाम दिया है, तो सभी कैंडिडेट का 0.1% टॉपर का मार्क्स, जी हाँ दोस्तों 0.1% टॉपर का मार्क्स का यहाँ पे एवरेज 0.1% टॉपर के मार्क्स का एवरेज यहाँ पे लिया गया है, ये आपको यहाँ पे रखना है। सेकंड भी आप लोग समझ गए। अब थर्ड आपका है दोस्तों एम जी क्यू। तो एम जी क्यू क्या है, तो एम जी क्यू में आपको बता दिया गया है कि is the sum of the mean of the standard deviation marks of the candidates in the paper considering all the session. अब एम जी क्यू है दोस्तों क्या है कि जितने भी कैंडिडेट 1.1 करोड़ कैंडिडेट यहाँ पे एग्जाम दिए हैं, सभी के ही एवरेज मार्क्स कितने आ रहे हैं, सभी का जो है मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन जो भी यहाँ पे बताया गया है, सिंपल भाषा में समझे तो एवरेज मार्क्स सभी के कितने आ रहे हैं वो आपको यहाँ पे रखा जाएगा। अब देखिए ऊपर वाला दो आप लोग क्लियर हो चुके हैं टर्म, अब नीचे वाले में आइए। तो नीचे वाले है एम टी आई। तो एम टी आई के बारे में आपको नीचे दिया गया है कि is the average marks of the top 0.1% of the candidates in the ith session और marks of the topper if session strength is less than 1000। तो यहाँ पे बताया गया कि ये टर्म क्या है कि मान लीजिए कोई आपका पर्टिकुलर शिफ्ट है, मान लीजिए फर्स्ट शिफ्ट में आप लोगों ने एग्जाम दिया है, तो फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी कैंडिडेट हैं उनके जो भी टॉपर हैं 0.1%, मान लीजिए फर्स्ट शिफ्ट में 1000 लोगों ने एग्जाम दिया तो 1000 का 1% टॉपर कैंडिडेट का एवरेज मार्क्स यहाँ पे आपको रखना है, ये आपका हो गया एम टी आई। और एम आई क्यू क्या है, तो एम आई क्यू के बारे में यहां बताया गया है कि is the sum of the mean marks and the standard deviation of the ith session. और ये क्या है दोस्तों कि जो भी आपका शिफ्ट था, जैसे मैंने बोला कि फर्स्ट शिफ्ट में आप लोग हो, तो फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी कैंडिडेट ने एग्जाम दिए हैं सभी का एवरेज मार्क्स यहाँ पे आपको लिखना है। तो ये चार टर्म समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब सिंपल भाषा में समझाता हूं। फर्स्ट टर्म क्या है दोस्तों, टोटल 1.1 करोड़ अभ्यर्थी जितने ने एग्जाम दिया है Railway group d का, उसका 0.1% टॉपर का मार्क्स का एवरेज यहाँ पे रखेंगे। इसके बाद एमजीक्यू क्या है, तो जितने भी कैंडिडेट 1.1 करोड़ ने अभ्यर्थियों ने एग्जाम दिया है सभी का एवरेज मार्क्स आपको यहाँ पे रखना है। इसके बाद एमटीआई क्या है दोस्तों, तो जो आपका शिफ्ट है उस शिफ्ट का जो भी टॉपर कैंडिडेट होगा 0.1% का जो कि मार्क्स लाया है इतना, तो उसका एवरेज यहाँ पे रखना है। और एमआईक्यू क्या है, तो जो भी आपका शिफ्ट था, जैसे फर्स्ट शिफ्ट था, तो इसके जितने भी कैंडिडेट ने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं एवरेज मार्क्स, वो यहाँ पे आपको रखना है।
और ये जो एम आई जे जो आपको तो समझा दिया फर्स्ट में ही कि एम आई जे क्या है, आपका रॉ मार्क्स है, जितना आपके मार्क्स आ रहे हैं वो। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एम आई क्यू क्या है, तो एम आई क्यू आपका यही वाला टर्म है, जैसे देख सकते हो कि आपके शिफ्ट में कितना एवरेज मार्क्स आया है सभी का, तो ये आपको यहाँ पे रखना है। और लास्ट में आपका है दोस्तों प्लस कर देना है एम जी क्यू, यानी कि ये वाला, यानी जितना भी 1.1 करोड़ अभ्यर्थियों का एवरेज मार्क्स आया है वो आपको यहाँ पे रख देना है। अब इससे जो भी वैल्यू आपका निकल के आएगा दोस्तों वही आपका हो जाएगा नॉर्मलाइज्ड मार्क्स। जी हाँ दोस्तों, इतना ज्यादा प्रोसेस अपनाया जाता है तब जाके आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स निकलता है। अब चलिए सिंपल भाषा में मैं इसको अच्छे से आपको बता देता हूं कि यह फॉर्मूला एक्चुअली क्या है। तो फ्रेंड्स बेसिकली आपको समझाने के लिए यहाँ पे मैंने हैंड राइटिंग में लिखा है, तो normalisation in railway group D कैसे होती है। तो ये हो गया आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स। तो कैसे बनेगा आपका, तो average of one percent topper, topper का जो भी जितने भी 1.1 करोड़ अभ्यर्थी हैं सभी का एवरेज निकलेगा, कितना का, 0.1% का ही निकलेगा, तो उसका मार्क्स यहाँ पे आएगा एवरेज। और इसके बाद दोस्तों घटा देंगे उसमें से किनका, तो टोटल 1.1 करोड़ जो अभ्यर्थी दिए हैं कैंडिडेट एग्जाम सभी का यहाँ पे एवरेज निकलेगा, वो आपका घट जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ टॉपर का एवरेज और ये आपका सभी का एवरेज। उसके बाद नीचे जो है आपका डिवाइडेड के नीचे, तो इसमें जो भी आपका शिफ्ट है, जो भी आपका शिफ्ट पड़ा, shift one, shift two, shift three, तो उसी शिफ्ट का जो भी टॉपर होगा तो उसका 0.1% टॉपर का मार्क्स यहाँ पे एवरेज, और उसमें माइनस करेंगे कि उसी शिफ्ट का जितना भी कैंडिडेट ने एग्जाम दिया सभी का यहाँ पे एवरेज, और उसको घटा देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको रॉ मार्क्स आपका जितना भी आ रहा है वो आपका यहाँ पे होगा, और उसके बाद एवरेज ऑफ your shift, जो भी आपका शिफ्ट पड़ा था उसका एवरेज आपको यहाँ पे घटा देना होगा जो आपका रॉ मार्क्स आ रहा है, और उसमें लास्ट में क्या करना है, प्लस करना है जितना भी Railway group d के कैंडिडेट है 1.1 करोड़ सभी का यहाँ पे एवरेज मार्क्स आ रहा है वो आपका यहाँ पे जुट जाएगा। तो ये हो गया आपका बेसिक फॉर्मूला जो कि यहाँ पे नॉर्मल मैंने लिख दिया है। अब दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पे आपको एक समझा देता हूं, कुछ एग्जाम्पल के तौर पे। जैसे देखिए पहला, अगर हम लोग मान ले यहाँ पे कि जो 0.1% जो यहाँ पे बोला जा रहा है कि 0.1% टॉपर का जो एवरेज आपका आता है पूरा Railway group d का 1.1 करोड़ का, मान लीजिए कि 80 नंबर आता है 0.1% टॉपर लड़कों का। उसके बाद सभी का एवरेज मान लीजिए Railway group d का 1.1 करोड़ का आपका आता है 50 नंबर। इसके बाद आता है किसी शिफ्ट के 0.1% टॉपर का एवरेज 70 आता है। मान लीजिए फर्स्ट शिफ्ट का किसी 20 तारीख के फर्स्ट शिफ्ट का आप लोग देख लीजिए, तो इसमें जो आप लोगों ने एग्जाम दिया तो मान लीजिए कि वहां के जो टॉपर कैंडिडेट हैं आपके शिफ्ट के, वहां के उनके एवरेज आए हैं 70 नंबर, और उसी शिफ्ट के सभी कैंडिडेट का ही एवरेज आ गया है मान लीजिए 40 नंबर। और आपका अगर कोई कैंडिडेट है जिसका मैं निकाल रहा हूं, तो अगर आपके मार्क्स यहाँ पे रॉ मार्क्स आए हैं 60 नंबर, ध्यान रखिएगा कट छट के आपके आंसर की के बाद 60 नंबर आ रहे हैं, तो फॉर्मूला से आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे फॉर्मूला में आप लोग रख दीजिए। तो 80 क्यों रखें, क्योंकि 80 आपका 0.1% ऑल जो कैंडिडेट है Railway group d के उसका टॉपर का है। उसके बाद जो है ऑल कैंडिडेट 1.1% जो आपका है।
1.1 करोड़ कैंडिडेट है, उनके एवरेज मार्क्स यहाँ पे घटे हैं। इसके बाद आपके शिफ्ट के जो टॉपर थे उनके मार्क्स यहाँ पे लिए गए हैं। इसके बाद आपके शिफ्ट के जितने भी एवरेज मार्क्स थे वहाँ पे इनके लिए गए हैं। उसके बाद आपके जो भी रॉ मार्क्स आए हैं यहाँ पे लिखा गया है। उसके बाद आपके शिफ्ट के जितने भी एवरेज मार्क्स आए हैं वहाँ पे घटा दिया गया है। उसके बाद दोस्तों प्लस क्या किया गया कि टोटल वन करोड़ अभ्यर्थी Railway group d के हैं, जितने भी उनके जो आपके एवरेज मार्क्स है वहाँ पे ऐड कर दिया गया है। तो अब इसको सिंप्लीफाई कीजिएगा दोस्तों, तो यहाँ पे 80 से 50 घटा तो 30 आया, 70 से 40 घटा तो 30 आया, तो एक कट छंट के आपका एक आ जाएगा। और इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो 60 में 40 जाएगा तो 20 जाएगा, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो 20 ही आएगा और यहाँ पे 50 आपका जुटा तो कितना हो गया मार्क्स, 70 मार्क्स। अब दोस्तों ये आपका क्या आ गया, ये आ गया आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स 70 मार्क्स। आपके कितने मार्क्स थे दोस्तों, 60 मार्क्स, लेकिन जब नॉर्मलाइजेशन होगी तो कितने मार्क्स आपके हो गए, 70 मार्क्स। और जब दोस्तों आपका रिजल्ट आएगा तो यही आपका 70 मार्क्स जो कि नॉर्मलाइज्ड मार्क्स है यही स्कोर कार्ड में दिखाई देगा, ना कि दोस्तों जो मैंने केस लिया है इसमें बोला गया है कि 60 नंबर आपके आ रहे हैं तो, तो ऐसे 60 नंबर नहीं दिखाएगा, यही आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स 70 मार्क्स दिखाएगा और इसी पे आपकी कट ऑफ बनेगी और इसी पे आपकी रिजल्ट भी बनेगी। अब दोस्तों सभी का यहाँ पे सेम नंबर नहीं बढ़ेगा, जैसे मैंने बताया तो सभी का 10 नहीं बढ़ेगा, सभी का 20 नहीं बढ़ेगा, सभी का 5 नहीं बढ़ेगा, सभी का 8 नहीं बढ़ेगा, सबका अलग अलग बढ़ता है। और ये क्यों अलग अलग बढ़ता है दोस्तों, आप सभी को पता चल चुका होगा कि ये जो फॉर्मूला ही ऐसा बनाया गया है कि फर्स्ट वाला तो सभी कैंडिडेट के लिए सेम रहेगा, सेकंड वाला भी सभी कैंडिडेट के लिए सेम रहेगा, लेकिन दोस्तों शिफ्ट वाइज यहाँ पे चेंज कर जाएगा ये वाला वैल्यू। अगर फर्स्ट शिफ्ट के आए तो यहाँ पे वैल्यू चेंज हो जाएगा, सेकंड शिफ्ट के कैंडिडेट का यहाँ पे कैलकुलेट किया जाए तो उनका वैल्यू चेंज हो जाएगा। इसी तरह से एवरेज भी फर्स्ट शिफ्ट का चेंज हो जाएगा, सेकंड शिफ्ट का चेंज हो जाएगा, डेट वाइज भी चेंज होगा कि इस डेट में इसके फर्स्ट शिफ्ट का चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आपका दोस्तों जिस शिफ्ट में जितना भी वैल्यू यहाँ पे आएगा उसी के हिसाब से कैलकुलेट करके अभ्यर्थियों के नंबर बढ़ेंगे। और यही कारण है कि किन्हीं कैंडिडेट का यहाँ पे 10 नंबर भी बढ़ता है, किन्हीं का 20 नंबर भी बढ़ता है, किन्हीं का 15 नंबर भी बढ़ता है, किन्हीं का 2 नंबर 3 नंबर भी बढ़ता है। और ये डिपेंड करता है कि कौन सा शिफ्ट आपका बहुत टफ था, कौन सा शिफ्ट बहुत ईजी था। टफ रहेगा उसमें डिफरेंस बहुत ही ज्यादा हो जाएगा और ईजी रहेगा उसमें डिफरेंस बहुत ही कम होगा। यही कारण है दोस्तों कि आपके मार्क्स ईजी शिफ्ट में कम बनते हैं और टफ शिफ्ट जिसके भी हो गए तो वहां पे ज्यादा मार्क्स आपके बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों I hope कि अब आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि नॉर्मलाइजेशन कैसी यूज होती है ग्रुप डी के एग्जामिनेशन में या फिर रेलवे के एग्जामिनेशन में। और इतना भी आसान नहीं है फ्रेंड्स कि हम और आप लोग पता लगा लें कि एवरेज एक 0.1% टॉपर का कितना मार्क्स होगा या फिर ऑल कैंडिडेट का कितना एवरेज मार्क्स होगा। ये सभी रेलवे भर्ती बोर्ड के पास ही डेटा है और वही आपको कैलकुलेट करके बताएगी और इसी पे आपके नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ मार्क्स भी तैयार होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे टॉपिक पे, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते रहते हैं कि सर मैंने इतना बनाया था और मेरा इतना ज्यादा गलत हो गया तब इतना नंबर आया। जैसे एक केस मैं ले लेता हूं, दूसरा केस जैसे देखिए 100 नंबर का आपका टेस्ट हुआ है, इसमें से एक कैंडिडेट ने 100 में 100 बना दिया लेकिन इनका आया है 70 नंबर। एक कैंडिडेट ने यहाँ पे 80 बनाया लेकिन इनका आया है 70 नंबर। तो कहना यह है कि सर मैंने बहुत ज्यादा निगेटिव किया है तो मेरा नॉर्मलाइजेशन में कम नंबर मिलेगा या फिर मेरा कुछ नुकसान होगा। और ये जो है इनका एक्यूरेसी तो बहुत अच्छा है तो इनका कुछ ज्यादा नॉर्मलाइजेशन में नंबर मिलेगा या फिर उतना ही मिलेगा जो कैंडिडेट जो कैलकुलेट होगा Railway group d द्वारा। तो दोस्तों आप लोग को पता चल चुका होगा, मैथमेटिक्स तो आपको इतना समझ में आता ही है कि जो भी आपके टर्म यहाँ पे यूज किए गए हैं उसी के हिसाब से नॉर्मलाइजेशन होने वाली है। तो इस टर्म में दोस्तों आपको कहीं भी ऐसा टर्म नहीं नजर आ रहा होगा जहां पे बोला गया है कि जो ज्यादा निगेटिव करेंगे उनका हम लोग कम कर देंगे और जो ज्यादा एक्यूरेसी रहेगा वहां पे उनका ज्यादा नंबर दिया जाएगा। एक्यूरेसी की बात ही नहीं इसमें है नॉर्मलाइज मार्क्स में, यानी कि आप लोग किसी भी तरह से कैसे भी नंबर लाओ आपका वही रॉ मार्क्स होगा, चाहे सौ पूरा बना के निगेटिव करके सत्तर लाओ या फिर इकहत्तर बना के सत्तर लाओ, जैसे भी आप लोग लाओ यहाँ पे जितना भी निगेटिव करो आपके मार्क्स आ जाने चाहिए और उसी के हिसाब से आपके नंबर बढ़ जाएंगे। यानी कि आप लोग ज्यादा निगेटिव किए हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, एक्यूरेसी बहुत अच्छी है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता नॉर्मलाइज मार्क्स में। तो यही आपको बात समझानी थी दोस्तों। तो I hope कि अच्छे से समझ में आ गई होगी दोनों बातें। तो अगर अच्छे से समझ में आ गई हो तो जरूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। और साथ ही साथ जो लोग हमारी वीडियो को पसंद करते हैं वो चैनल को भी सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा पल पल की अपडेट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।